हिमांचल विधानसवा चुन्ना परचार का आज अंतिम दिन था पांच बज़े तक चले परचार में तलों ने अपनी पूरी ताकत जोंखनी एक दूसरे को पर हमले तेज रहे फाजपा की तरफ से जेपी नर्डा अनुराब ठाकुर वय्योगी आदित्यानाथ ने परचार क का मान संभालने रखी तो कॉंग्रेस की रास्ट्य महासचव करेंग कगांधी से मुर्चा संभाले रखा भाज रिवाज बदलने के नारें किसार नावी मैदान को 12 नुवंबर को मतदान होना है हिमाचल चुनाव कॉंग्रेस सेवं भाजपा दोनों के लिए प्रतिस्था का सवाल बन चुका है भाजपा के रास्टे अध्यक्ष जेपी नड़ा अनुराग ठाकुर वा मुखेमंदरी जराम ठाकुर की इज़त दाओं पर लगी है तो दूसर का ऐसे इशूस बना बनाया और उसमें कैसे के बराजय सरकार में इतना अच्छा काम किया है उसको मैं आई वांट टो हाइलाइट डबल एंजिन के सरकार का आपने अच्छा सा उदारन हिमाचल परदेश में देख सकते हैं क्योंकि जहां प्रदान मंत्री जी गरीब मतलब अंत्योदय के नाम में गरीब के लिए गरीब कल्यान के लिए गरीब को एंपावर करने के लिए जितने भी स्कीमु ले आए हैं वो सब के सब पूरे हिमाचल परदेश में इंप्लिमेंट हुआ अगर मान लीजिए एक स्कीम के तहट फूरे eligible population हिमाचर प्रदेश में 100 लोग हैं और केंदर सरकार के वो स्कीम के द्वारा 80 लोग तक पहुंच पाएंगे केंदर सरकार के फंड के द्वारा बाकी रहने वाले 20 लोग को कवर करने के लिए स्टेट गर्मन्ट उनके अपने तरफ से एक स्कीम लेया करके पेरिंग किया केंदर सरकार के आयुश्मान भारत उदारन के लिए मैं बोड रहे हैं और हिम केर स्टेट गर्मन्ट के द्वारा सो अगर आयुश्मान भारत के द्वारा चार लाख से अधिक हिमाचलियों को मेडिकल कवर मिला पांच लाख रुपया तक सानाना ये बच्चा हुआ लोगों को कवर करने के लिए हिम केर के द्वारा चे लाख लोग को चे लाख से अधिक, I am only giving rounded figures, चे लाख के अधिक के लोगों को हिमाचल प्रदेश सरकार ने कवर किया सो पेरिंग का सिस्टम के द्वारा सेंट्रल गर्मन्ट के स्टीन भी चलती है उसमें जो इलिजिबल है मगर उसमें कवर नहीं हुए वो बाकी सबको स्टेक गर्मन्ट पेरिंग करके उनके द्वारा वो ख़बर भी किया है हेल्थ केर में एसे ही एक्जाम्पल में अगला दे रहे हूं